हलो फ्रेंड वेलकम टो देसी फूड आज हम बनाने वाले हैं वेजिटेवल पनीर इसके लिए मैंने अरहाई सो गराम पनीर लिया है मैंने घर का पनीर यूज किया है अब हम इसमें एक चमच जिंजर गार्लिक पेश्ट एड़ करेंगे आधा चमच लाल मिर्च पाउडर मिला ले इसे अच्छे से अब हम एक पैन गर्म कर लेंगे जब पैन गर्म हो जाए तब हम इसमें तेल डाल देंगे तेल के गर्म होते ही हम इसमें पनीर डाल देंगे जैसा कि आप देख रहे हैं इस तरह से हम पनीर डाल देंगे पनीर को हम बीच बीच में इस तरह से चलाते रहेंगे इसे हम तब तक फ्राइ करेंगे जब तक की पनीर का कलर गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए गैस का फ्ले मीडियम रखेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा पनीर फ्राइ हो चुका इसी तरह से हम सारा पनी फ्राइ कर लेंगे वेच्टेवल में मैंने दो बंद को भी लिया है दो कटोरी, एक सिमला मिर्च लिया है दो प्याज लिया है, दो हरा मिर्च लिया है 25 लसन लिया, एक इंच अदरक लिया, एक टमाटर लिया अब हम एक कराई गर्म कर लेंगे जब कराई गर्म हो जाए तब हम इसमें पांक चमच तेल डाल देंगे तेल के गर्म होते ही इसमें हम अदरक और लासन डाल देंगे और से एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राइ करेंगे एक मिनट बाद हम इसमें एक चमच जीरा डाल देंगे इसे भी फ्राइ कर होने देंगे अब हम इसमें कैपसिकम और ग्रीन चिली डाल देंगे मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से अब हम इसमें प्यास डाल देंगे मिला ले इसे अब हम इसे दो मिनट तक मिडियम फ्लेंपर फ्राइब करेंगे दो मिनट बाद हम इसमें बन्य को भी डाल देंगे सभी को अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें एक चमच नमक डाल देंगे मिला ले इसे अब हम इसे ढख कर पांच से छे मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे अब हम एक कटोड़ी लेंगे उसमें दो चमच ग्रीन चिली डालेंगे दो चमच सोया सॉस डालेंगे दो चमच टमेटो सॉस डालेंगे आधा चमच विनेगर डालेंगे दो चमच से जुआन का चटनी डालेंगे सभी को मिक्स कर लेंगे जसा कि आप देख रहे हमारा vegetable अच्छे से fry हो गया है अब हम इसमें टमाटर एड़ करेंगे सभी को अच्छे से mix कर लेंगे इसे भी हम दो मिनट तक fry कर लेंगे दो मिनट बाद हम इसमें sausage आड़ करेंगे याद रहे मैंने अल्रेडी एक चमच नमक डाल चुका है अब हम इसमें नमक नहीं डालेंगे सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने अब हम इसमें एक कटोरी पानी डालेंगे सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम उसी कटोरी में दो चमच कॉन फ्लोर डालेंगे और पाँच चमच पानी डालेंगे सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भी वेजटेवल में एड़ कर लेंगे साथ ही एक कटोरी पानी और एड़ कर लेंगे धक के पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे पाँच मिनट बाद हमारा वेजटेवल पनीर बिल्कुल रेडी है जैसा कि आप देख सकते हैं